दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। देखिएगा कल आप लोगों का जो गणित का पेपर है रुक जाना नहीं परीक्षा में, दोस्तों यहाँ पर आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ। इन सभी क्वेश्चनों को याद करेंगे, पूरा क्वेश्चन पेपर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ यहाँ पर। इसमें आप लोगों के लिए जो मैथ्स सब्जेक्ट है उसके ऐसे प्रश्न शामिल करे हैं जो आपकी परीक्षा में आ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। सभी स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। देखिएगा, यदि दो संख्याओं का गुणनफल 32 तथा एलसीएम 8 है तब उनका एचसीएफ होगा। यहाँ पर आपसे पूछा क्या है, 32 तो गुणनफल है, एलसीएम 8 है, तो एचसीएफ पूछा है और एचसीएफ हो जाएगा 4। ठीक है, जब हम इनका एचसीएफ निकालेंगे 32 और 8 का, तो 8 32, तो 8 चुका 32, ठीक है, तो यहाँ पर 4 आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, द्विघात बहुपद, देखो द्विघात बहुपद उसे कहते हैं जिसकी घात कितनी हो, 2 हो, तो ये द्विघात बहुपद है, इसके शून्यकों का गुणनफल पूछा है, तो गुणनफल सी बटे ए करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला है रैखिक समीकरण युग्म। रैखिक समीकरण की घात एक होती है, ठीक है, ये आपको दिया गया है, दो युग्म दिया है जिसमें A one X plus B one Y plus C one बराबर जीरो तथा A two X plus B two Y plus C two बराबर जीरो एक अद्वितीय हल होने की शर्त बताना है, जो कि हो जाएगी ए वन बटा ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू। ठीक है, ये आपका करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा। इसके बाद में ए पी चार दो जीरो माइनस दो में सार्व अंतर है, सार्व अंतर इसमें माइनस दो आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, और इसके बाद में ये रहे आप लोगों के नेक्स्ट क्वेश्चन। यदि एक त्रिभुज में किसी एक भुजा का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर हो तो पहली भुजा का सम्मुख कोण होगा। तो पहली भुजा का जो सम्मुख कोण है वो 90 डिग्री हो जाएगा। कितना हो जाएगा, तो 90 डिग्री आपको करेक्ट आंसर में बताना रहेगा। इसके बाद में बिंदुओं ए वन माइनस टू और बी माइनस थ्री फोर को मिलाने वाली रेखा के मध्य बिंदु के निर्देशांक होंगे, तो इसमें आपको माइनस वन और वन करेक्ट आंसर करना रहेगा, मतलब ऑप्शन नंबर वन आपका इसमें करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब मैं आपको फिल इन द ब्लैंक्स जो रिक्त स्थान है सबसे मोस्ट रिक्त स्थान बता रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट्स। देखिएगा, पाँच करनी दो एक संख्या है, कैसी संख्या है, तो ये एक अपरिमेय संख्या है। ठीक है, इसके बाद में यदि सेकंड क्वेश्चन देखिए, पी एक्स एक द्विघात बहुपद है तो पी एक्स बराबर जीरो समीकरण कहते हैं, तो क्या कहते हैं उसको, तो उसको द्विघात समीकरण कहते हैं। और द्विघात समीकरण में आपको याद रखना है उसकी जो घात होती है वो कितनी होती है, दो होती है। ठीक, अगला समीकरण है देखिएगा x माइनस थ्री और x प्लस फोर बराबर जीरो के मूल, तो इसके थ्री और माइनस फोर ये मूल हो जाएंगे इसके, ठीक है। तो ये आंसर आपका इसमें करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, समानांतर श्रेणी है यहाँ पर ए, ए प्लस बी, फिर ए प्लस टू डी का दसवां पद आपको बताना है, तो ए प्लस नाइन डी ये दसवां पद आपका हो जाएगा, ठीक है। A plus nine D will be correct answer. पांचवा क्वेश्चन देखो, वे सभी आकृतियां जिनके आकार समान होते हैं परंतु इनके माप समान होने आवश्यक नहीं, आकृतियां कहलाती है। तो दोस्तों वो समरूप आकृतियां कहलाती है, तो इसमें समरूप आपका उत्तर होगा, ठीक है। बिंदु फोर और ज़ीरो अक्ष पर स्थित है, तो ये कौन से अक्ष पर स्थित है, तो एक्स अक्ष पर स्थित है, ठीक है, याद रखना। अब जोड़ी आप देख लीजिएगा, इस जोड़ी में से आपके hundred and one percent question बन सकता है, ठीक है। देख सकते हो पहला question one plus cot square theta, इसमें आप लोगों का पर करेक्ट आंसर ये हो जाएगा ई वाला ऑप्शन कोसेक स्क्वायर थीटा, और यहाँ पर two cos A into sec sec A, इसका करेक्ट आंसर आपका दो नंबर वाला है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। साइन साठ डिग्री का आपका उत्तर हो जाएगा कर्ण तीन बटे दो। चतुर्थांश का क्षेत्रफल, तो जो चतुर्थांश होता है ना, इसका क्षेत्रफल आपको एक बटा चार फाई आर वर्ग बताना है। वृत्त के परिधि के एक भाग को, तो इसको आपको बताना है वृत्त का चाप कहते हैं, ठीक है। और बिंदु तीन और माइनस चार वाला चतुर्थांश जो है, इसमें आप लोगों को चतुर्थ चतुर्थांश बताना रहेगा। तो इस तरह की जोड़ी आपको कंप्लीट याद रखना है सभी स्टूडेंट्स को। अब इस जोड़ी के बाद में आपको नेक्स्ट जो क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ वो आपका बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसको आप याद करके ज़रूर जाएंगे। देखिएगा, एक तो थेल्स का विलोम कथन याद करके जाना है, इसके अलावा अवनमन कोण की परिभाषा याद करके जानी है। बाकी के उत्तर देख सकते हो आप यहाँ पर, बाकी के मैं बता रहा हूँ। देखिएगा, किसी द्विघात समीकरण के व्युत्पत्तिकर का मान शून्य है, ठीक है, तो मूलों की प्रकृति कैसी होगी, तो मूलों की जो प्रकृति है वो वास्तविक होगी व समान होगी, ठीक है, जिसको अपन बराबर भी कहते हैं, ऐसा याद रखना। वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या होती है, तो वृत्त की जो सबसे बड़ी जीवा है वो व्यास होती है, ठीक है। वृत्त की सबसे बड़ी जीवा, तो इसमें आपको व्यास करेक्ट आंसर बताना है। बेलन के आयतन का सूत्र, तो यहाँ पर आपको ये दे दिया गया है, ठीक है, करेक्ट आंसर में। इसके बाद में तीन तीन चार और पाँच पाँच का समानांतर माध्य चार है, क्योंकि इसमें समान अंतर मतलब बीच में ये यहाँ चार दे रखा है, दो संख्या इधर है, दो संख्या इधर है। ऐसा कैसे हो सकता है, तो थ्री प्लस वन जब हम करेंगे तो चार होगा और फाइव माइनस वन हम करेंगे तो भी चार होगा, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पर समानांतर माध्य चार है। अगला देखिए सत्य असत्य लिखिए हमें।
इसको मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि आपको सही से दिखाई दे दे। ये देखिएगा, यदि ए बी सी समानांतर श्रेणी में हो तब बी बराबर ए प्लस सी बटे दो होगा, तो ये आप लोगों को इसमें सत्य बताना है। एक असंभव घटना की प्रायिकता एक होती है, तो इसमें असत्य बताना है। गोले का संपूर्ण क्षेत्रफल चार पाई आर वर्ग होता है, जहां आर गोले की त्रिज्या है, तो इसमें आपको को सत्य लिखना रहेगा। वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है, ये आपको सत्य बताना है पी टी स्क्वायर वाला। यदि किसी घटना की प्रायिकता पी है तो यहाँ पर ये जो इक्वेशन दी है ये सत्य है, ठीक है। और उन्नयन कोण सदैव न्यून कोण होता है, ये बिल्कुल सही उत्तर आपका इसमें हो जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद में एक और हमारे द्वारा आप लोगों के लिए एक और बेस्ट वीडियो आने वाला है जो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा, तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे सभी स्टूडेंट।